नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में हार्दिक स्वागत करता हूं। और सबसे पहले तो जो जो स्टूडेंट्स मेंस का एग्ज़ाम दिए हैं उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ये उम्मीद है, ये प्रार्थना है भगवान से कि जो जो स्टूडेंट मेहनत किए हैं और जिन्हों जिन्होंने जिस लक्ष्य को हासिल करने के लिए दिन रात एक किया है, उनका ये सपना, उनका ये लक्ष्य उनको हासिल हो जाए। इसी शुभकामनाओं के साथ मैं फिर से आप सभी का Competition Community में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज मैं आप सबके सामने जो सातवां पेपर हुआ है लास्ट में, ठीक है, जो 29 मई 2022 को CGPSC मेंस का जो लास्ट पेपर हुआ है, उसके Part-1 के क्वेश्चन का एनालिसिस करने के लिए मैं आज आपके सामने उपस्थित हूं। तो आज हम लोग जो सातवां पेपर है उसके Part-1 में जो जो क्वेश्चन आए थे उसके आंसर राइटिंग कैसे करने हैं, कैसे उसमें आपको आंसर लिखना था, इन सारी बातों को हम क्या करेंगे आज चर्चा करेंगे। मगर उसको मैं शुरुआत करूं सबसे पहले आप सबको और जो उन स्टूडेंट को जो प्री के लिए मेहनत किए थे, जो होता है कि कंपटीशन एग्जाम ऐसी चीज़ होती है कि आपका वहाँ पर मेहनत होता है, 90% आपकी मेहनत होती है और 10% क्या होती है, भगवान की कृपा होती है। ये, ये कंफर्म है, ये कंफर्म है। हम बोलते जरूर हैं कि 100% मेहनत, 100% मेहनत नहीं, 90% आपकी मेहनत होती है और 10% क्या होता है कि भगवान की कृपा होती है। इसको एक तरीके से बोल सकते हैं किस्मत, ठीक है। तो जो ऐसा नहीं कि कोई मेहनत नहीं करता, मेहनत सब करते हैं, ठीक है ना, मगर एक लक भी एक चीज़ होती है। तो जो इस मेंस को नहीं लिख पाए हैं वो बिल्कुल निराश मत होएं, फिर से आपको वो चांस मिलेगा, ठीक है। तो जो कमियां रह गई थी जिसके कारण प्री क्वालिफाई नहीं हो पाया, आप मेंस का पेपर नहीं दे पाए, तो उन कमियों को ढूंढिए, ठीक है, और उसको एनालाइज कीजिए और उसको सुधारिए। और जिन लोगों ने मेंस दिया है इस बार का, उनको तो मैं दिल से बहुत बहुत बधाई देता हूं, क्योंकि इस बार का जो रिजल्ट आया था, ठीक है, वो बहुत ही बहुत ही एक तरीके से क्या बोलेंगे, कॉम्प्लिकेटेड रिजल्ट था, क्योंकि कुछ ऐसे स्टूडेंट इसको क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं जो ऑलरेडी पोस्ट पर हैं, ठीक है, ओके, और जिन्होंने बहुत मेहनत भी की है, जो दो, दो तीन बार इंटरव्यू से भी रिटर्न आ चुके हैं, वो भी इस पेपर के लिए, मतलब पीएससी प्री के इस साल के पेपर को क्वालिफाई नहीं किया है। और जिन्होंने किया है तो उन तो बधाई के पात्र हैं ही, ठीक है ना। और मैं इसी उम्मीद के साथ ये भी ज़रूर कल्प, ये भी ज़रूर सोचता हूँ आप लोग के लिए कि जो जो इस मेंस को लिखा है, ठीक है, वो बहुत ही मेहनत किया होगा, क्योंकि अगर पेपर ओवरऑल अपन शुरू से, मतलब फर्स्ट पेपर से लेकर के सेवन्थ पेपर तक अगर अपन देखें तो पेपर ना तो बहुत ज़्यादा हार्ड था और ना ही बहुत ईजी, एक एवरेज पेपर था। मगर हाँ, लैंग्वेज का जो पेपर था वो थोड़ा सा हार्ड था, ठीक है ना, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तक कि साइंस और मैथ्स भी थोड़े से ज़्यादा हार्ड नहीं थे, इजी लेवल पे आए हुए थे। क्लियर, ओके। तो ओवरऑल पेपर को अगर आप एनालाइज करते हैं तो पेपर कैसा था, एक एवरेज पेपर था। मगर फिर भी क्या होता है कि मेंस है, ये सीजी मेंस है, और जहाँ तक सीजी मेंस की बात है तो यहाँ पर जो वो आंसर राइटिंग करने के लिए बोलता है, जो देता है क्वेश्चन और उसके आंसर राइटिंग करने के लिए वो देता है, तो यहाँ पर कुछ स्टूडेंट को प्रॉब्लम ये होती है, एक्चुअली क्या देखिए मेहनत हम सब करते हैं, मगर मेन मुद्दा आता है आपसे जो क्वेश्चन वो पूछा है आपने वही क्वेश्चन का आंसर उसको दिया है कि नहीं, मेन मुद्दा यहाँ पर आता है। और सामान्यतः यहीं पर हमसे चूक हो जाती है कि हम मेहनत तो बहुत करते हैं, हम मेंस के लिए भी दिन रात मेहनत करते हैं, ठीक है ना, मगर फिर भी हमारा मेंस क्वालिफाई नहीं हो पाता। और जबकि क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन सरल और एकदम इजी वे में क्वेश्चन पूछ रहा है, मगर फिर भी हमसे वो चीज़ नहीं बन पाती। रीज़न ये होता है कि हम आंसर लिखते तो हैं, मगर कैसे उसको क्लियर करना है, कैसे आंसर को लिखना है और क्या क्वेश्चन पूछा है उस पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते, और इसी कारण कुछ नंबरों से हम क्या हो जाते हैं, मेंस में फेल हो जाते हैं। तो आज का जो पेपर का मैं आपको जो एनालाइज कर रहा हूं, आपको यही बताना चाहता हूं, जो पेपर दे चुके हैं उनके लिए तो ठीक है, और अगर जो पेपर नहीं दिए हैं इस बार का, उनके लिए भी एक प्लस पॉइंट ये होगा कि वो आज इस वीडियो से ये सीख सकते हैं कि नेक्स्ट अगर हम पेपर देंगे मेंस का तो हमको आंसर को कैसे लिखना चाहिए और कैसे हम मेंस को पास कर सकते हैं। तो ये उनके लिए भी प्रॉफिट है, ये उनके लिए भी लाभ है जो मेंस नहीं लिखे हैं, और जो लिख चुके हैं वो एक बार एनालाइज कर लेंगे कि हाँ हमने उसी पैटर्न पर आंसर दिया है कि नहीं। क्योंकि सातवां पेपर जो है ये एक तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड पेपर है और इसके जो पोर्शन है, इसकी जो पार्ट्स हैं वो बहुत ही एकदम लेंदी पार्ट हैं, ठीक है ना, क्लियर। तो यहाँ पर एक तो इसका एकदम एक्चुअल कंफर्म नोट्स भी नहीं है मार्केट में कि हम किसी एक बुक को उठाएं और उसको पढ़ लें, है ना, क्लियर। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा दिक्कत कर जाता है। तो उसी को लेकर के मैं Part-1 को आपको आज एनालाइज कर रहा हूँ। ऐसे ही इसके पार्ट टू के जितने क्वेश्चन हैं उसको फिर नेक्स्ट वीडियो में एनालाइज करूंगा, फिर पार्ट थ्री के जितने क्वेश्चन हैं फिर उसको नेक्स्ट वीडियो में एनालाइज करूंगा, ताकि आपका सेवन्थ पेपर को एक एक पार्ट में डिवाइड करके मैं एनालाइज कर रहा हूं, ताकि एक साथ ना करके अलग अलग करने से ये प्रॉफिट होता है कि आप उस चीज़ को अच्छे से समझ सको। और अगर जो इस पेपर को नहीं दिया है, जो मेन्स नहीं लिखा है, तो नेक्स्ट ईयर जो अगर वो मेन्स लिखे तो यहाँ पर वो चीज़ उसको वहाँ पर क्या करे, प्रॉफिट करे, मतलब यहाँ वहाँ पर उसको ये चीज़ लाभ हो जाए कि हाँ मुझे ऐसे आंसर राइटिंग करना है। क्लियर, ओके। तो फिर से शुभकामनाओं के साथ कि आप सभी का जो जो मेहनत किया है, जो बहुत मेहनत किया है, जो दिल से चाहता है कि वो अपने लक्ष्य को हासिल करे, क्योंकि यहाँ पर यह है कि जो जीता वही सिकंदर है, ठीक है। फिर भी आप सभी को शुभकामनाएं, क्लियर। और यही प्रार्थना करता हूं भगवान से कि आपका सिलेक्शन हो और आप उस पोस्ट पर पहुंचे जिस पोस्ट का आप सपना देखे हैं, जिसके लिए आपने दिन रात मेहनत की है, आपके परिवार वालों ने मेहनत की है, ठीक है ना। क्योंकि एक आदमी की सफलता के पीछे केवल एक आदमी नहीं होता, उसके पीछे पूरे परिवार का त्याग होता है। तो वो त्याग काम आ जाए और आप सफल हो जाए, ठीक है। इसी शुभकामनाओं के साथ चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं मेंस का। CGPSC mains paper analyse general study पांचवा था और सब्जेक्ट कोड था सातवां, ठीक है ना। चार पे पांचवा पेपर था ये, मगर पेपर कौन सा था, सात। और ये हुआ था Part-1 29/5/2022 को, संडे का दिन था, ठीक है ना। 9 से 12 टाइमिंग थी। क्लियर। चलिए अब शुरुआत करते हैं अपन, है ना। पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो पोर्शन अगर देखेंगे तो सेक्शन 1 उत्तर की शब्द सीमा 30 है और अंक 2 है। ये 2 अंक और 30 वर्ड वाला जो क्वेश्चन होता है ना, यहाँ पर ये रहता है कि आप यहाँ पर अगर जो वो पूछा है तो आप अगर एकदम परफेक्ट आंसर लिखते हैं तो यहाँ पर आपको 2 में 2 भी मिल जाता है, ठीक है। क्लियर। पूरे 2 में 2 नंबर यहाँ पर मिल जा, मिल जाता है और ये सबसे प्लस पॉइंट होता है 2 नंबर पूरा का पूरा हासिल करना। मगर कारण क्या है कि कुछ स्टूडेंट को ये 2 नंबर क्यों नहीं मिल पाते, रीजन ये होता है कि पूछता कुछ और है और लिखते हम कुछ और हैं। जैसे पहला ही क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपको पूछा कि अय्यंकाली का भारतीय समाज में क्या योगदान, ठीक। तो आपको ये पता होना चाहिए पहले कि अय्यंकाली कौन थे, ठीक, और उसके बाद उन्होंने क्या काम किया। मगर क्वेश्चन अगर पढ़ोगे तो उसने सिर्फ यही पूछा है कि अय्यंकाली का भारतीय समाज में क्या योगदान रहा, तो केवल उनके योगदानों को लिखना है आपको कि क्या योगदान किए। तो वैसे आप जानते होंगे कि ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, मतलब सामाजिक क्रांति के अग्रदूत थे, जो केरल में दलितों के उत्थान के लिए उन्होंने काम किया था, अस्पृश्यता को खत्म किया था, ठीक है ना। उस समय नायर जनजाति के जो लोग थे उनका बहुत प्रभाव था और ये दलित का शोषण करते थे, जो छोटी जाति के लोग थे उनका शोषण करते थे। तो इन्होंने छोटी जाति के लोगों के लिए उनको सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, शैक्षणिक क्या दिया, उनको अधिकार दिलाया, उनके लिए काम किया। तो यही सब चीजें उनको क्या करना है आपको इस आंसर में इंक्लूड करना है। तो यहाँ पर अय्यंकाली कौन थे ये नहीं बताना है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उनके योगदानों को बताना है कि उन्होंने क्या किया था कि एक तो दलित उत्थान के लिए काम किया उन्होंने, ठीक। मैं पूरा आंसर नहीं, मैं आपको एनालाइज कर रहा हूं। दलित उत्थान के लिए उन्होंने काम किया, ठीक, क्लियर, जिसमें उन्होंने सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, शैक्षणिक क्या दिलाया, उनको अधिकार दिलाया, ठीक है ना। और इन्हें केरल में क्या बोला जाता है, सामाजिक क्रांति का अग्रदूत कहा जाता है, ठीक है ना, क्लियर। इतना आपको क्या करना था, सिर्फ लिखना था और ये आपका आराम से चार लाइन में पूरा हो जाता, ठीक है ना, कि वह एक सामाजिक क्रांति के अग्रदूत थे, ठीक है ना। यहाँ पर उनका जन्म कुछ नहीं, जिन्होंने केरल में, ठीक है, या दक्षिण क्षेत्र में ये लिख सकते हैं, दक्षिण क्षेत्र में दलितों या अस्पृश्यता का, अस्पृश्यता का अंत करके दलितों के उत्थान के लिए उन्हें अधिकार दिलाया, जिसमें सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, शैक्षणिक उनके योगदान रहे। तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपको उनके योगदानों को लिखना था और आराम से आपको यहाँ पर कितना नंबर मिल जाता, आपको यहाँ पर दो में दो नंबर वो दे देता, आराम से दे देता, किसी भी कीमत पर आपको यहाँ पर पूरा दो में दो नंबर मिल जाता, ठीक है, क्लियर, ओके। तो सिर्फ उनके योगदानों को यहाँ पर लिखना था, क्लियर, कि क्या-क्या उन्होंने काम किया, ठीक। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका यही थर्टी वर्ड का कि विशेष विवाह अधिनियम 1954 के अंतर्गत संबंध में क्या प्रावधान है। तो 1954 के अंतर्गत जो प्रावधान किए गए हैं उन्हीं को क्या करना है, आपको यहाँ पर लिखना है। तो क्या प्रावधान था, तो प्रावधान दो बातों को लेकर के था, बस सिर्फ और सिर्फ दो बातें। क्या दो बातें, एक तो था क्या बोलते हैं अंतरधार्मिक विवाह और एक था अंतर जातीय विवाह को मान्यता देना, ठीक, और धार्मिक परंपरा का समापन करना। मतलब जो अंतरधार्मिक विवाह होते हैं और जो अंतरजातीय विवाह होते हैं, ये एक्ट इन्हीं विवाह को धार्मिक मान्यता प्रदान करने के लिए, ठीक, और उनके पंजीयन के लिए ही इस एक्ट को लाया गया था, क्योंकि बहुत रीति रिवाज होते हैं, तो धार्मिक रीति रिवाज को खत्म करना, जो एकदम परंपराओं के अनुसार चले आ रहे हैं उनको खत्म करने और अंतरधार्मिक और अंतरजातीय विवाह को मान्यता देने का ही इसमें क्या किया गया था, प्रावधान। तो सिर्फ ये आपको यही दोनों को क्या करना था, यहाँ पर एक्सप्लेन करना था। इतना आप कर देते तो आपको यहाँ पर लगभग डेढ़ से दो नंबर मिल जाता, क्योंकि याद रखो CGPSC मेंस में अगर जो वो पूछा है तो आपको सिर्फ और सिर्फ वही लिखना है, यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा आपको दिमाग नहीं लगाना है, किसी प्रकार का एक्स्ट्रा कोई भी चीजों को शामिल नहीं करना है। और ना ही CGPSC मेंस ये बोलता है कि आप बहुत भारी भरकम और बहुत हार्ड हार्ड वर्ड का यूज करो, बिल्कुल सरल शब्दों में समझाना होता है, ठीक है ना, और इसी समझाने के द्वारा ही यहाँ पर आप ज्यादा नंबर गेन कर सकते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था तो आंसर भी सिंपल था, किसी प्रकार का कोई भी इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं करना था, केवल दो चीजों के लिए था ये, क्या, अंतरधार्मिक और अंतर जाति विवाह के लिए, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति किसकी सिफारिश पर की जाती है और कौन करता है? तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या बोला है कि किसकी सिफारिश पर और कौन करता है। तो यहाँ पर जो समिति गठित होती है तो उस समिति का कौन गठन करता है, ठीक है ना। तो समिति का गठन राष्ट्रपति द्वारा, ठीक, और उस समिति में कौन कौन होता है, तो एक प्रधानमंत्री, ठीक, जो अध्यक्ष होते हैं, फिर उसके बाद गृह मंत्री, ठीक, उसके बाद लोकसभा में विपक्ष का नेता, राज्यसभा में विपक्ष का नेता, फिर लोकसभा अध्यक्ष, ठीक, और उसके बाद राज्यसभा का उप सभापति। ये सब समिति में होते हैं और इसकी सिफारिश पर फिर लास्ट में क्या बता देना है कि राष्ट्रपति क्या करता है, उनकी नियुक्ति करता है। तो समिति का गठन कौन करता है ये बताना, और उस समिति में कौन-कौन होता है ये बताना है, और लास्ट में ये बता देना था कि कौन नियुक्त करता है, ठीक। बस इतना ही लिखना था आपको चार लाइन में, आराम से आपको यहाँ पर दो नंबर आसानी से मिल जाता, ठीक, क्लियर, ओके। तो ये आपको क्या करना था, यहाँ पर आंसर लिखना था। उसके बाद नेक्स्ट, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के अंतर्गत विशेष न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति हेतु हेतु कौन व्यक्ति कब अहित होगा, ठीक है ना। तो कौन व्यक्ति अहित मतलब इस अधिनियम के तहत अगर विशेष न्यायालय का गठन किया जा रहा है तो किसे न्यायाधीश बनाया जाएगा, क्वेश्चन ये पूछा है, ठीक है ना। मतलब कौन पात्र होगा, कौन योग्य होगा जिसको यहाँ पर विशेष न्यायाधीश बनाया जाएगा, तो कौन योग्य होगा, तो यहाँ पर आपको उसकी योग्यता लिखनी है कि कौन व्यक्ति योग्य होगा। तो वह व्यक्ति जो सेशन कोर्ट का क्या हो, जो क्या हो, सेशन जज रह चुका हो, सेशन न्यायाधीश, सहायक सेशन न्यायाधीश, अन्य सेशन न्यायाधीश, अगर ये तीनों पद पर कार्य कर चुका है तो ही वो क्या होगा, अहित होगा। तो आपको बताना है कि कौन होगा, ठीक है ना, किसे बनाया जाएगा विशेष न्यायाधीश, तो उसमें योग्यता क्या होनी चाहिए। तो ये तीनों की तीनों योग्यता को आपको क्या करना था, सिंपल वे में डिस्क्राइब कर देना था। यहाँ पर आपको आंसर में क्या मिल जाता है, नंबर, क्योंकि देखो दो नंबर का जो आंसर होता है ना वो वन लाइनर ही पूछता है, वो सामान्यतः उसके आंसर है वन लाइन में आ जाते हैं, मगर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसको आपको लिखो तो सिंपल सा उसको क्या कर देना है, आपको डाल देना है, और पूछा सिर्फ वही है कि कौन योग्य है, तो उसको आपको क्या करना है, एक्सप्लेन कर देना। यहाँ पर आपको आसानी से नंबर मिल जाता, ठीक है, क्लियर, ओके। क्योंकि देखो बार बार आपको एक चीज रिपीट कर रहा हूं मैं, CGPSC मेंस है ये, यहाँ पर उसने जो पूछा है सिर्फ आपको वही बताना है, उसका पूरा डिटेल नहीं देना है कि कब शुरू हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ, क्या क्या, कुछ नहीं। जो बोला है केवल चुपचाप उसी को क्या करो, उतार दो, आराम से यहाँ पर नंबर आपको गेन हो जाएगा। किसी प्रकार का कोई भी ज्यादा हार्ड वर्क, सॉरी, कोई भी ज्यादा हार्ड वर्क का यूज नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है ना, क्योंकि सरल शब्दों में, क्योंकि राइट, क्योंकि चेक करने वाला कई सारी कॉपियां चेक करता है, ठीक है ना, कई सारी कॉपी चेक चेक करके कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो सिंपल क्वेश्चन को भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड में आंसर में डिस्क्राइब कर देते हैं, तो वहां पर वो क्या होता है कि थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट टाइप का हो जाता है। तो वहां पर उसको चाहिए कि सिर्फ सरल शब्दों में आंसर को लिखा जाए ताकि उसको जब पढ़े, नंबर दे, तो उसको वो चीज़ समझ में आ जाए, ठीक है ना। इसी कारण सरल शब्दों में क्या कर देना है, आपको आंसर को लिख देना है यहाँ पर। क्लियर, ठीक। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री मितान योजना क्या है? तो यहाँ पर मितान योजना क्या है बोला है, यहाँ पर आपको कोई डेट नहीं डालनी है कि योजना कब शुरू हुई, योजना कहाँ लागू हुई, ठीक है ना, ये सब कुछ नहीं करना है। यहाँ पर सिर्फ ये सिंपल सा पूछा है कि ये क्या है, तो क्या है आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर कोई डेट नहीं डालनी है कि योजना कब शुरू हुई, योजना कहाँ से शुरू हुई, ये सब कुछ नहीं डालना है, सिर्फ क्या है पूछा है। तो क्या है, तो इसके तहत क्या देना था, होम डिलीवरी करना था, किसका, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, विवाह प्रमाण पत्र, मतलब जितना भी हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं प्रमाण पत्रों के लिए, सर्टिफिकेट के लिए, तो वो सब चीज क्या मिलेंगी आपको, आपके घर में मिलेंगी। तो इसके लिए शुरू किया गया था मुख्यमंत्री मितान योजना, ठीक। सिर्फ आपको उसका वर्क बताना था कि वो क्यों आया, यहां पर कोई डेट नहीं मेंशन करनी है, कहां से लागू हुआ, ये सब कुछ मेंशन नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ कौन कौन से प्रमाण पत्र आपको होम डिलीवरी करेंगे उन सब के बारे में यहां पर आपको लिख देना था, सिर्फ यही करना था यहां पर। क्लियर। देखो क्वेश्चन में पढ़ रहा हूं और आपको आंसर राइटिंग कैसे करना है उसको मैं ओरल बता रहा हूं, यहां पर मैं लिख नहीं रहा हूं आंसर, ठीक है ना, क्योंकि हर किसी के आंसर लिखने का तरीका अलग-अलग होता है। तो वहां पर मैं ये बत-, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आपको वहां पर कैसे करना था, ठीक, क्यों पूछा क्या है, क्योंकि मुझे अच्छे से मालूम है कि ये जो पूछा है मितान योजना ना, तो इसमें कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने यहाँ पर डेट भी लिखा होगा कि इस डेट को ये शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, ये भी लिखा होगा, मगर वो गलत है। उसने कोई तारीख वारीख कुछ नहीं पूछा है, उसने सिर्फ और सिर्फ यही पूछा है कि मुख्यमंत्री मितान योजना क्या है, ठीक। यही CGPSC मेंस है। हमें जरूर लगता है कि ये बहुत हार्ड है, ऐसा है वैसा है, नहीं, मगर मेन यहाँ पर आ, का क्या हो जाता है, आंसर राइटिंग में आ जाता है कि आपको अगर मालूम है कि ये पीएससी है और आपसे जो पूछा है चुपचाप आपको उसको लिख देना है, ठीक, और कोई किसी प्रकार का एक्स्ट्रा माइंड नहीं लगाना यहाँ पर। क्लियर, ठीक है। तो यहाँ पर योजना पूछा है तो आपको सिर्फ उस योजना को बताना था कि ये एक योज-, ऐसी योजना है जिसमें, अ, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, विवाह प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, अ, जो भी प्रमाण पत्र, जितने भी प्रमाण पत्र हैं सबको घर पहुंच सेवा के लिए क्या किया गया था, इसको शुरू किया गया था। बस इतना आपको बताना था, ठीक। यहाँ पर कोई डेट मेंशन नहीं करनी थी, कहाँ से शुरू हुआ, ये सब कुछ नहीं करना था, ठीक है, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ पौनी पसारी क्या है, तो पौनी पसारी पूछा है तो पौनी पसारी इसमें भी सेम यही क्या है पूछा है, तो यहाँ पर ना किसी प्रकार का कोई डेट लिखना है आपको, ना यहाँ पर कब से शुरू हुआ, नहीं कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ क्या है। तो ये क्या था कि ग्रामीण बेरोजगार युवाओं को, ठीक है, नया व्यवसाय शुरू करने के लिए किया गया था इस योजना की शुरुआत। और मेन रूप से यहाँ पर एक वर्ड यूज कर देते हैं आप, क्या कि कैसा व्यवसाय, तो पारंपरिक व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए। यहां पर ये एक लाइन और यूज कर देते हैं आप, इतना वर्ड यूज कर देते तो यहां पर आराम से आपको दो नंबर मिल जाता, क्योंकि यहां पर सिर्फ और सिर्फ बेरोजगार युवाओं को व्यवसाय शुरू करने के लिए, अपना स्वयं का व्यवसाय शुरू करने के लिए नहीं था ये, ये पारंपरिक व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए, जो परंपरागत व्यवसाय चला आ रहा है ग्रामीण क्षेत्रों में, उस व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया था, इसको शुरू किया गया था। तो आपको सिर्फ यहाँ पर यही बताना था, ठीक है, क्लियर। तो ये था आपका इसका आंसर राइटिंग, ठीक, ओके। चलो नेक्स्ट, उसके बाद सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अंतर्गत सिविल अधिकार और होटल की क्या परिभाषा दी गई थी। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जैसे ये चार लाइन है, ठीक है ना, क्लियर। तो यहाँ पर एक आ जाएगा आपका सिविल अधिकार, ठीक, इसको दो लाइन में लिख दो, ठीक, और उसके बाद यहाँ आ जाएगा आपका होटल, ठीक, क्लियर। तो सिविल अधिकार की परिभाषा कि जिसमें अस्पृश्यता को खत्म करके, किसको, अस्पृश्यता को खत्म करके क्या करना था, आ, मतलब सभी को समानता का अधिकार देना, ठीक। और होटल, होटल में क्या था कि होटल में ढाबा, जलपान गृह, कैफे, कॉफी कैफे, ठीक है ना, इन सबको क्या कहा गया है, होटल का दर्जा दिया गया है। तो सिर्फ सिंपल सा क्या करना था यहाँ पर आपको आंसर लिखना था कि होटल क्या है, किसे कहा गया है, ठीक, जलपान को, जलपान में क्या क्या शामिल है, ठीक है ना, इन सब चीज़ों को क्या करना था आपको यहाँ पर सिर्फ लिखना था। यहीं से आपको क्या मिल जाता, दो नंबर मिल जाता, लगभग कम से कम डेढ़ नंबर तो आपको आराम से मिल जाता, क्योंकि यहाँ पर होटल की परिभाषा को और ज़्यादा अच्छे से डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, क्लियर। तो यहाँ पर लगभग गिरी से गिरी हाथ में आपको एक से डेढ़ नंबर तो आराम से मिल जाता, ठीक। तो सिविल अधिकार क्या है उसको बता दीजिए कि जिसमें अस्पृश्यता को खत्म करके सभी को समानता का अधिकार, ठीक, और यहाँ पर होटल में जिसमें जलपान, ढाबा, ठीक, उसके बाद कैफे, ठीक है ना, उसके बाद <clears throat> साइबर साइबर बोल रहा हूँ, कॉफी कैफे, ठीक, इन सब चीजों को किसका दर्जा दिया गया है, होटल का दर्जा दिया गया है, ठीक है ना, ओके, क्लियर। और यहाँ पर क्या बता देना है कि कौन सी धारा के अंतर्गत है, तो धारा दो के अंतर्गत इन सारी परिभाषाओं को बताया गया है कि कौन सी धारा, तो धारा दो के अंतर्गत सारी परिभाषाओं को बताया गया। तो इसमें सारी बहुत सारी परिभाषा दिया गया इसमें, मगर इसमें सिविल अधिकार और होटल को भी क्या किया गया, बताया गया। तो वहां पर एक ये डाल दो कि अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के तहत धारा दो में सिविल अधिकार की ये परिभाषा और धारा दो में होटल की ये परिभाषा, इसको क्या किया गया, एक्सप्लेन किया गया। बस आराम से नंबर यहाँ पर आपको गेन हो जाता। क्लियर, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम दो हज़ार के उद्देश्य। तो यहाँ पर सिर्फ उसका उद्देश्य बताना है कि इसको आखिर क्यों लाया गया था, ठीक है, क्लियर। तो उद्देश्य में क्या था कि उद्देश्य में क्या लिख सकते थे आप, उद्देश्य में लिख सकते थे कि ई कॉमर्स को बढ़ावा, ठीक, ई बिजनेस को बढ़ावा, ठीक, साइबर अपराध को रोकना, ठीक, उसके बाद ई व्यापार को बढ़ावा, वही बिजनेस आ गया उसी में ही, ठीक, लेन देन को बढ़ावा, ठीक, कंप्यूटर के द्वारा जो भी अपराध किया जा रहा है उस पर रोक लगाना। तो ये सब सारी चीज़ें क्या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो भी कार्य हो रहे हैं उनकी सुरक्षा, उनको सुरक्षा प्रदान करना और उनको बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया था, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम दो हज़ार को लाया गया था। तो सारा का सारा इन सब चीज़ों को क्या कर दो, यहाँ पर मेंशन कर दो, आराम से चार लाइन में आपके आंसर आ जाते, ठीक। इसमें ज़्यादा किसी भी प्रकार का कोई भी सोच समझ करने की जरूरत नहीं थी। तो ये पहला पार्ट ही जो था वो उसमें एकदम सरल सरल क्वेश्चन पूछा था, ज़्यादा इसमें हार्ड वर्ड यूज नहीं करना था, सरल शब्दों में क्या कर देना था, केवल उसको एक्सप्लेन करना था आपको, ठीक है, क्लियर। तो सूचना प्रौद्योगिकी के उद्देश्य पूछा तो ई कॉमर्स को बढ़ावा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को बढ़ावा, ई बिजनेस को बढ़ावा देना, साइबर क्राइम को रोकना, कंप्यूटर के माध्यम से जो अपराध हो रहे हैं उनको रोकना, उन पे अंकुश लगाना, उनके लिए नियम बनाना। तो इन सब चीज़ों के लिए क्या किया गया था, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम दो हज़ार को लाया गया था। यहाँ पर कोई उसका डेट नहीं बताना है, उसकी कोई विशेषता नहीं बतानी है, उसकी कोई लाभ नहीं बताना है, केवल और केवल उसको लाने का रीजन क्या था आपको सिर्फ वही लिखना था, ठीक है, क्लियर, ओके। तो ये था आपका Part-1 का दो नंबर का क्वेश्चन जो थर्टी वर्ड में क्या करना था आपको लिखना था। अब आ जाओ सिक्सटी वर्ड का क्वेश्चन, ठीक है ना, जो थे चार अंक के। तो Part-1 से सिक्सटी नंबर के भी क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा लेवल उसका बढ़ाया था, ठीक, चार नंबर का था, ठीक, और ये साठ वर्ड, साठ वर्ड मतलब मैक्सिमम आपके सात लाइन, क्लियर। तो यहाँ पर थोड़ा सा उसके लेवल को बढ़ाया था, ठीक, मगर ये भी पार्ट क्या था थोड़ा सा, मतलब जो सिक्सटी वर्ड के थे इसके भी क्वेश्चन थोड़े से सरल थे, क्योंकि ये पेपर सातवां पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं था, ठीक, एकदम सरल शब्दों में ही क्वेश्चन, मतलब सरल ही क्या आए थे, पेपर आए थे, ठीक है ना, जिसके आंसर राइटिंग भी एकदम आसान तरीके से हो जाता। बस फैक्ट ये था कि आपको जो वो पूछा है आपको सिर्फ वही लिखना है, ठीक है, क्लियर। तो चलो एक बार इसको भी देख लेते हैं अपन। तो साठ शब्द है, उत्तर सीमा और अंक है चार, ठीक। चलो पहला, छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग अधिनियम 2000 के अंतर्गत आयोग के क्या कार्य बताए गए हैं, ठीक है ना। तो यहां पर आपको गौ आयोग के जो गठित किया गया है उसको क्या-क्या कार्य दिया गया है, वो क्या-क्या कार्य करता है, इसके बारे में बताना था। तो इसका आंसर आप क्या, एक बात याद रखना कि 60 शब्द के कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना, ठीक है, जिसको कई स्टूडेंट क्या करते हैं पॉइंट में लिख देते हैं। जैसे अब यहीं पर डायरेक्ट रूप से आंसर कैसे लिख सकते थे, कैसे लिखोगे, मतलब किस क्या लिखा होगा कि यहाँ पर पूछा है कि कार्य, तो यहाँ पर क्या किए, क्या करे होंगे कुछ स्टूडेंट ऐसे किए होंगे, पहला कार्य, दूसरा कार्य, तीसरा कार्य, चौथा कार्य, पांचवा, छठवां, सातवां और ये आठवां, आठ कार्य लिख दिया। मान लो सात ही कार्य लिखा, ठीक। तो ये पहला तो ये कि डायरेक्ट रूप से ऐसे आंसर नहीं लिखना, ठीक, कि डायरेक्ट रूप से ऐसे आंसर नहीं लिखना है। यहाँ पर पूछा है कि क्या कार्य है, तो यहाँ पर पहले आप क्या करो कि यहाँ पर लिखो गौ सेवा आयोग अधिनियम के अंतर्गत दिए गए कार्य निम्नलिखित है, दिए गए कार्य निम्नलिखित है, ठीक, ओके, ठीक, अधिनियम के अंतर्गत दिए गए कार्य निम्नलिखित हैं, ऐसा कर दो, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर क्या करो, जो भी उसके कार्य हैं कि पशुओं की रक्षा करना, केवल गोधन कहने का मतलब केवल गायों के लिए बस नहीं था, ठीक, पशुओं का, पशुओं की रक्षा करना, अगर उनकी हत्या की जा रही है, उनकी तस्करी की जा रही है तो उन पर रोक लगाना, ठीक। उसके बाद चारा का उचित प्रबंधन करना, उच्च क्वालिटी का चारा लाना, फिर इसके लिए पशु अधिकारी की नियुक्ति करना जो पशुओं के संरक्षण का कार्य करे, ठीक है ना। अगर कोई पशुओं के साथ अत्याचार कर रहा है तो उसको दंड देने का भी प्रावधान रखा गया है। तो इन सारी बातों को क्या करना था आपको, इसमें मेंशन करना था। खाली गाय के संरक्षण के लिए नहीं था, भले गोधन लिखा है मगर खाली गाय के लिए था, ये सारे के सारे सभी पशुओं के संरक्षण से संबंधित था। मेन ये बात याद रखो, ठीक है। गोधन, गोधन लिखा जरूर है, गौ सेवा आयोग जरूर लिखा हुआ है, मगर खाली गाय के लिए नहीं था ये, ये किसके लिए था, सारे पशुओं के संरक्षण से संबंधित कार्य करने के लिए था। तो इसमें एक अधिकारी की नियुक्ति, फिर बीच बीच में क्या निरीक्षण करना गौशाला में जाकर के जानवरों को उचित उच्च क्वालिटी का चारा मिल रहा है कि नहीं इसको देखना, उनके चारे का प्रबंधन करना, ठीक है ना, क्लियर, ओके। फिर उसके बाद उनका संरक्षण करना, उनकी तस्करी को रोकना, उनको हत्या कर रहे हैं, उनको मार रहे हैं तो उनको क्या करना, उनको उनके भी रोक लगाना। तो इस सारे के सारे कार्य करने का अधिकार किसको है, मतलब क्या कार्य करता था ये, यही गौ सेवा आयोग करता था। तो आंसर कैसे इसको लिखाना है कि पहले तो लिख लो कि छत्तीसगढ़ गौ सेवा अधिनियम 2004 के तहत निम्नलिखित कार्य बताए गए हैं, और उसके बाद सारे कार्यों को एक एक लाइन में क्या कर दो, एक्सप्लेन कर दो, ठीक। कि चारा, उचित चारा प्रबंधन करना, चारा का प्रबंधन, ठीक, गौ हत्या रोकना, पशु हत्या रोकना, पशुओं का संरक्षण करना, गौठानों का संरक्षण करना, ठीक, जो गरीब हैं, जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान करना गौठान के गठन के लिए, ठीक, क्लियर। तो इन सारी चीजों को क्या करना है इसमें मेंशन करना था आपको, ठीक है, क्लियर। और आराम से इसमें सरल शब्दों में आंसर आपके आ जाते हैं जो ये पूछा है, तो केवल कार्य को ही क्या करना था आपको इसमें मेंशन करना था, ठीक है, ओके। चलिए देखो नेक्स्ट, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत अधिनियमों तथा नियमों, आदेशों और निर्देशों के उपबंधों के उल्लंघन के लिए शास्ति क्या वर्णन है। शास्ति मतलब कुछ शब्द ऐसे होते हैं हिंदी के जो समझ में नहीं आते, तो इंग्लिश पढ़ोगे तो ये लिखा हुआ है पेनल्टी, ठीक। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ पेनल्टी के बारे में बताना था, ठीक। तो यहाँ पर तीन प्रकार से पेनल्टी थी। पहला था अगर कोई सामान्य व्यक्ति अपराध कर रहा है, पर्यावरण का संरक्षण, पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहा है, तो सामान्य अपराध, ठीक, इसके लिए दंड का प्रावधान क्या लिख सकते थे, इसलिए दंड का प्रावधान 5 साल और 1 लाख या दोनों। फिर यहाँ पर दूसरा था आपका कंपनी द्वारा किया गया अपराध, उसके लिए जो भी दंड है उसको यहाँ पर मेंशन करना था। तीसरा सरकारी विभाग द्वारा किया गया अपराध, किया गया अपराध, ठीक, और उसके लिए जो दंड है उसको यहाँ पर मेंशन करना था। बस आपको और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना था कि वो क्या है कैसे है, कुछ नहीं। 3 पॉइंट में आपका ये आंसर कंप्लीट हो जाता कि सामान्य अपराध, सामान्य व्यक्ति द्वारा किया गया अपराध, एक कोई कंपनी कर रही है तो उसको, उसको अगर दंड देना है तो उसके लिए क्या प्रावधान है, और तीसरा आपका सरकारी विभाग के द्वारा अगर पर्यावरण का संरक्षण का उल्लंघन किया जा रहा है तो उसके लिए क्या प्रावधान है, उसके लिए दंड के क्या प्रावधान है। बस ये 3 पॉइंट में आपके यहाँ पर आंसर कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है, क्लियर। तो सामान्य, कंपनी और विभाग द्वारा, ये तीनों अपराधों को, इन तीनों के द्वारा अगर कोई अपराध कर रहा है पर्यावरण को लेकर के तो उसमें क्या दंड का प्रावधान किया गया है उसको सिर्फ यहाँ पर आपको मेंशन करना था, और इससे ज्यादा यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना था यहाँ पर, क्लियर। क्योंकि वो सिंपल सा बोला है कि अगर इन आदेशों और निर्देशों का उल्लंघन हो रहा है तो उसके लिए पेनल्टी क्या है, ठीक। तो सिंपल सा 3 पॉइंट में आपको पूरा पेनल्टी को एक्सप्लेन कर देना था कि सामान्य वाला व्यक्ति कंपनी द्वारा अगर कर रहा है और कोई सरकारी विभाग कर रहा है तो उसके लिए क्या दंड है, बस यहाँ पर ही आपका आंसर कंप्लीट हो जाता, ठीक है, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है दहेज, छत्तीसगढ़ दहेज निषेध नियम 2004 को समझाइए। याद रखो क्वेश्चन में कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जिसमें लिखता है समझाइए, वर्णन कीजिए, विवेचना कीजिए, समीक्षा कीजिए, ठीक इस टाइप का वर्ड यूज करता है लास्ट में। तो इन सब के आंसर राइटिंग अलग-अलग होते हैं, याद रखना, ठीक है ना। यहां पर सिर्फ और सिर्फ बोल रहा है उसको समझाओ कि वो क्या है, ठीक। तो यहां पर ना तो उसके लिए डेट लागू करने की बात थी कि कब डेट लागू हुआ, तो सिंपल सा आपको उसको समझा देना था कि यह क्या है, ठीक है ना, क्लियर। तो दहेज निषेध का छत्तीसगढ़ 2004 में, मतलब 2004 में छत्तीसगढ़ के द्वारा, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा दहेज निषेध नियम लाया गया था, जिसमें कुछ प्रावधान का वर्णन था, जिसके तहत दहेज अगर कोई ले रहा है, ठीक है ना, तो उसके लिए दंड का प्रावधान, दहेज कोई दे रहा है तो उसके लिए दंड का प्रावधान, अगर दहेज के तहत महिलाओं पर कोई अपराध हो जाता है तो अपराध के लिए जो एफआईआर दर्ज होती है, जो सूचनाएं होती है, वो मौखिक रूप से भी दी जा सकती है, वो लिखित रूप में भी दी जा सकती है, वो पोस्ट के द्वारा भी दी जा सकती है। इन सब बातों का वर्णन किया गया। इसके बाद इसमें एक अधिकारी की नियुक्ति के बारे में भी कहा गया है जो इन सारे मामलों की जाँच करेगा। फिर इसमें पुलिस की भी क्या भूमिका के बारे में बताया गया था। और उसके बाद इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये लिख देते हैं आप क्या, कि इस अधिनियम के तहत अगर शासकीय कर्मचारी द्वारा या अधिकारी द्वारा विवाह किया जा रहा है और अगर उसमें दहेज तो क्या करना पड़ेगा, उसको दूसरे दिन अपने विभाग में जाकर के एक घोषणा पत्र भरना पड़ेगा, जिसमें उसके ससुर का साइन, उसके पति मतलब उसके पिता का साइन और पत्नी का साइन होगा, जिसमें उसको ये बताना होगा कि उसने कोई दहेज नहीं लिया, प्लस शादी में अगर उसको कोई गिफ्ट मिला है तो उसका भी उसमें क्या करना पड़ेगा, उल्लेख करना पड़ेगा। इसके तहत बीच में कभी भी जांच के लिए बुलावा जाएगा तो उसको आना पड़ेगा, ठीक है ना। जांच के लिए किसी भी समय की समय सीमा की कोई पाबंदी नहीं है, यहाँ पर बिना वारंट के भी गिरफ्तारी किया जा सकता था। तो इन सारी बातों को क्या करना था, आपको एक्सप्लेन करना था बस, और इससे ज़्यादा यहाँ पर कुछ भी आंसर राइटिंग नहीं करनी थी, प्रावधान अवधान नहीं बताना था यहाँ पर, ठीक है ना, क्लियर। सिर्फ क्या है और किन किन बातों को उसको मेंशन किया गया है, सिंपल वे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना था इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पर आपके क्या हो जाते, ये पार्ट आराम से क्लियर हो जाता, ठीक है ना। इन सब बातों को ही केवल क्या करना था, आपको समझा देना था। तो यहाँ पर ही आपका, आपका आसानी से और बहुत सुंदर तरीके से क्या हो जाता, आंसर राइटिंग हो जाता, क्लियर, ठीक है, ओके। चलो देखो नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ कृषक जीवन ज्योति योजना का लाभ प्राप्त करने तो कौन पात्र होगा। अब देखो ये 60 शब्दों में पूछा है, ठीक है ना, क्लियर। अगर कोई पात्र पूछ रहा है तो अगर इसको ये 2 नंबर में पूछता, 30 शब्दों में पूछता तो अपन आसानी से क्या कर सकते थे, उसको लिख सकते थे। मगर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या पूछ रहा है वो, कि कौन एलिजिबल होगा, कौन इसका पात्र होगा, जो क्या होगा, इस योजना का लाभ लेगा। तो पात्र कौन कौन है, ठीक, इसको आपको बताना था। यहाँ पर किसी प्रकार की ये योजना कब शुरू हुई, इसमें क्या-क्या लाभ हैं, इन सब चीजों का वर्णन नहीं करना था, ठीक है ना। सिर्फ और सिर्फ कौन इसमें एलिजिबल है, कौन योग्य है, केवल इसको एक्सप्लेन करना था। तो किसान एलिजिबल थे, बीपीएल परिवार एलिजिबल थे, उपभोक्ता जो सामान्य उपभोक्ता है वो थे। तो किसानों के लिए, बीपीएल के लिए, ठीक, और सामान्य उपभोक्ता के लिए, ठीक, ओके, प्लस 30 यूनिट और 100 यूनिट ये वाला मैटर लिख देते, 30 यूनिट तक फ्री, 30 के बाद वाला आ जाता, 100 यूनिट तक फ्री, उसके बाद वाला आ जाता, ठीक। तो वो केवल और केवल एलिजिबल लोगों का नाम यहाँ पर लिखना था और उसी से पूरा आपको आंसर राइटिंग करनी थी। क्या लाभ दे रहा है, कितना यूनिट फ्री दे रहा है, ये सब चीज़ें नहीं बतानी थी यहाँ पर, ठीक। केवल और केवल कौन इसको एलिजिबल होगा, कौन पात्र होगा जो इस योजना का लाभ ले सकता है। भले 60 शब्दों में ये इसका आंसर बहुत ही छोटा हो जाएगा क्योंकि ये दो तीस शब्द के लायक क्वेश्चन था, ठीक है ना, मगर फिर भी इसको उसने पूछा कितने, 60 शब्दों में, ठीक। अब उस 60 शब्दों में एक्सप्लेन करने के लिए आपको थोड़ा सा इसको खींचना पड़ता कि इसके अंतर्गत किसानों को इतना बिजली यूज़ करने पर ये किसान पात्र होंगे, फिर बीपीएल परिवारों के लिए ये, ये, ये यूनिट रखा गया, 30 यूनिट उससे ज़्यादा, फिर उसके बाद 30 से ज़्यादा कर रहे हैं तो उसके लिए क्या है, फिर सामान्य उपभोक्ता को रखा गया है जिसमें ये एक वैकल्पिक रूप से शामिल है, जिसमें 100 वाट तक यूज़ करने पर उनको इसमें शामिल किया जाएगा। तो इस टाइप का क्या करना था आपको, आंसर राइटिंग करनी थी। याद रखो, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर जो वो पूछा है आपको सिर्फ वही आंसर देना है, यहाँ पर कोई अपना एक्स्ट्रा दिमाग आपको नहीं लगाना था, ठीक है, क्लियर। तो ये आपके आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, ठीक। अब आ जाओ नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद के उद्देश्यों का वर्णन करना था। तो केवल आपको क्या बताना था, उसका ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य, कि इसको जो बनाया गया केंद्रीय संरक्षण उपभोक्ता संरक्षण परिषद, तो इसको बनाने का रीजन क्या था बताना था। तो यहाँ पर, यहाँ पर उसके कारण ही बताना, याद रखना कि वो क्या-क्या कार्य करेगा। कार्य नहीं है, उद्देश्य अलग होता है, कार्य अलग होता है। तो कार्य उद्देश्य में क्या-क्या डालना था कि ये उपभोक्ताओं के अधिकारों का संरक्षण, अधिकारों का संरक्षण, फिर नकली विज्ञापन पर रोक लगाना या भ्रामक विज्ञापन पर रोक लगाना, ठीक, नकली खाद्य पदार्थों पर रोक लगाना, ठीक, उपभोक्ताओं के अधिकारों के लिए समय-समय पर नियम कानून बनाना, ठीक है ना, लोगों को ये सूचना प्रदान करना कि भ्रामक विज्ञापन ना करें, ठीक है ना, क्लियर। और मादक पदार्थों के विज्ञापन पर रोक लगाना, उनको नकली, नकली पदार्थों को बेचने पर रोक लगाना, ठीक है ना, और उपभोक्ताओं के लिए समय समय पर क्या करते, नियमों को वर्णन करना। तो ये सारी चीज़ों के लिए क्या बनाया गया था, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद बनाया गया था। तो केवल उसके उद्देश्यों को डालना था, ठीक है ना। देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे दिया है ना ये 60 शब्दों में कि ये 60 शब्दों के लायक नहीं थे।
अगर सच में इसको रिवाइज किया जाए ना, एनालाइज किया जाए ना, तो ये थर्टी वर्ड में ही कंप्लीट हो जाते हैं, मगर फिर भी उसने साठ शब्दों में इसको पूछा है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा खींचना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि कुछ क्वेश्चन के आंसर थर्टी वर्ड के लायक होते हैं, मगर उसको जानबूझ करके सिक्सटी वर्ड में डालता है, तो भले आपको पता है कि अरे यार इसका आंसर कैसे लिखा जाए क्योंकि ये तो थर्टी वर्ड के लायक है, तो फिर भी वहाँ पर आपको थोड़ी सी अपनी सोच को बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि मेंस के आंसर राइटिंग में आपको अपनी सोच भी डालनी पड़ती है। खाली बुक में जो लिखा है उसको रटा रटा करके जा करके उसको लिखना नहीं पड़ता है, उसको लिखने के लिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, क्योंकि अगर यही क्वेश्चन है तो इसको थर्टी वर्ड से ज़्यादा क्या लिखोगे, मगर फिर भी इसको सिक्सटी में पूछा, और अगर इसी को हंड्रेड में पूछ देता, ठीक, उद्देश्य को, तो फिर आप कैसे करते। तो वहाँ पर थोड़ा सा क्या करना पड़ता है, अपने आप को खुद को सोचना पड़ता है जितना अपने आप को। इसलिए अगर मेंस की स्टडी कर रहे हो तो रटने से ज़्यादा उसको समझने पे फोकस करो, क्योंकि आंसर राइटिंग वही कर सकता है जो समझेगा, ठीक। समझी हुई चीज़ को हम अपने सोच से, अपने दिमाग से, अपने विवेक से लिख सकते हैं, मगर रटी हुई चीज़ को हम खुद से सोच करके नहीं लिख सकते। और मेंस केवल क्या है कि आपको समझने वाला पोर्शन है, आप जितना उसको समझोगे उसकी राइटिंग आपको और ज़्यादा अच्छे से होगी, चाहे फिर वो थर्टी में पूछे, चाहे सिक्सटी में पूछे, चाहे हंड्रेड में पूछे, चाहे वन ट्वेंटी फाइव में पूछे, चाहे वो वन सेवेंटी फाइव में पूछे, आप आसानी से उसके आंसर राइटिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। इसी कारण उसको समझने पे ज़्यादा फोकस करो। क्लियर? किसी भी क्वेश्चन को या किसी भी टॉपिक को पढ़ रहे हो तो उसको समझो ज़्यादा, जितना ज़्यादा समझोगे वो आसानी से फिर आपको आंसर राइटिंग करने में कोई दिक्कत नहीं करेगा, ठीक है, क्लियर। तो अब इसको साठ शब्दों में लिखना था, तो साठ शब्दों में आपको इसको क्या क्या बताना था, उसके उद्देश्यों का एक्सप्लेन करना था। तो क्या क्या वो के उद्देश्य थे, उपभोक्ताओं के संरक्षण, अधिकारों का संरक्षण करना, भ्रामक विज्ञापन पर रोक लगाना, उनको रोकने के लिए नियम बनाना, नकली पदार्थों के लिए नियम बनाना, ठीक है ना, इन सारी बातों का उसमें क्या किया गया था, मेंशन किया गया था। तो ये उसके क्या थे, उद्देश्य थे बस, और इसी को साठ शब्दों में आपको एक्सप्लेन करना था, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका खंड तीन। खंड तीन आपके उत्तर की शब्द सीमा सौ थी और नंबर था आठ, ठीक, क्लियर। मगर यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो पूरी योजनाओं से संबंधित थे, ठीक, किससे संबंधित थे, योजनाओं से। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि योजना थे तो उसको पूरा रटा रटा यहाँ पर डालना था, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं कि यहाँ से दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन क्या थे, ठीक। तो पहला क्वेश्चन पहला ही था आपका अनुसूचित जनजाति से संबंधित, ठीक। तो यहाँ पर पूछा गया है कि किन्हीं आठ अत्याचार के अपराध का वर्णन कीजिए जिनका उल्लेख अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 में किया गया है। तो याद रखो, अगर उसने लिख दिया है कि किन्हीं आठ अपराधों, अत्याचार के अपराधों का वर्णन कीजिए जिनका उल्लेख कहाँ किया गया है? एस टी एस सी अधिनियम में किया गया। तो वही उल्लेख आपको क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। यहां पर आप अपना सोच नहीं डाल सकते, ठीक है ना, क्योंकि वो डायरेक्ट रूप से पूछा है कि उन आठों का वर्णन कीजिए, क्योंकि उन आठ अपराधों का वर्णन है उसमें, आठ से ज्यादा अपराध है, ठीक, आठ से ज्यादा अपराधों का वर्णन है, तो आपको सिर्फ वो आठ अपराध पूछा है, तो आपको वही अपराधों को इसमें मेंशन करना था जो इस अधिनियम में शामिल है। यहाँ पर आप अपने मन से कुछ नहीं डाल सकते थे, याद रखिए, ठीक, क्योंकि यहाँ पर वही लिखना है जो उसमें वर्णित है, ठीक। तो उन आठ अपराधों को आप क्या लिखते कि घृणात्मक रूप से घृणात्मक पदार्थ खाने का, जूतों की माला पहनाना, बलपूर्वक सिर मुंडन, चेहरे या शरीर पोतना, भूमि हड़पना, बलात् श्रम, मानव से ले जाना या कब्र खोदना, हाथों से किसी स्थान की सफाई कराना, किसी महिला को देवदासी के रूप में करना। तो ये सब अपराध एस टी एस सी एक्ट में दिया गया है जो उनके अत्याचार निवारण से संबंधित था, ठीक है ना। और भी बहुत सारे थे मगर आपको केवल आठ लिखना था, तो वही मेंशन करो जो वो उसमें पूछा है। यहाँ पर अपनी सोच नहीं डालनी है, अपने विवेक का प्रयोग नहीं करना था, ठीक है ना। ओके, तो आराम से आपको यहाँ पर नंबर मिल जाता जो आपने लिखा है और वही लिखा है जो इसके अधिनियम में वर्णित है, ठीक है, क्लियर। ओके, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजीव गांधी किसान न्याय योजना पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर लेख लिखना था मतलब एक तरीके से आपको पूरी की पूरी टिप्पणी करनी थी। तो इसको कैसे एक्सप्लेन करते, इसको कैसे एक्सप्लेन करते, तो पहले तो आप ये बताते कि क्या है, ठीक, ओके, उसके बाद कब लागू हुआ ये बताते, ठीक, इसका उद्देश्य क्या है कि किस लिए इसको लाया गया था, फिर उसके बाद उसकी विशेषता बताते, फिर उसके बाद उपलब्धि, भले एक एक दो दो लाइन में बताते, ठीक है ना, क्योंकि ये सौ शब्द थे, ठीक, तो एक एक दो दो लाइन में बताते, फिर उसके बाद लाभ और लास्ट में लिख देते निष्कर्ष, क्योंकि लेख बोला है, याद रखो अगर लेख बोल रहा है तो आपको उसमें निष्कर्ष भी डालना पड़ेगा, ठीक है ना। तो क्या है बताते, कब लागू हुआ, ठीक है ना, 2020, फिर उसके बाद उस क्यों बनाया, क्यों लाया गया था, ठीक, उसका उद्देश्य क्या था, उसके लाभ क्या है, उसकी विशेषता क्या है, ठीक है ना। और लास्ट में जब आप सब लिख लेते तो लास्ट में एक लाइन में उसका निष्कर्ष लिख देते कि इससे किसानों को क्या प्रॉफिट था, ठीक है ना, क्लियर। इतना चीज आपको क्या करना था यहाँ पर मेंशन करना था, ठीक है ना। तो आराम से आपको क्या मिल जाता है यहाँ पर नंबर, क्योंकि ये सारा लेख लिखना था, ठीक, तो लेख में आपको उन सारी चीजों को बताना पड़ता, ठीक है, तो आराम से यहाँ पर आपको नंबर मिल जाता। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर ये गोधन न्याय योजना से संबंधित था, ये भी लेख ही था आपका। तो यहाँ पर भी यही बताना था क्या कि ये क्या है, कब लागू हुआ और इसके लाभ। लास्ट में पूछा है, लाभ पूछा है, तो क्या है बोला है ना, गोधन न्याय योजना क्या है, और सिर्फ और सिर्फ यहां पर बताना था आपको इसके लाभ। यहां पर कोई निष्कर्ष नहीं, कोई विशेषता नहीं और इसका कोई उद्देश्य नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या प्रॉफिट हुआ इस योजना को लाने से, आपको सिर्फ वही एक्सप्लेन करना था, ठीक है ना। और इसके अलावा कुछ भी चीजें मेंशन नहीं करनी थी, ठीक है, क्लियर। हाँ, याद रखिए जो बोला है सिर्फ उसी को ही आपको आंसर राइटिंग करनी है, ठीक, क्लियर। तो लाभ बता देते कि इससे क्या लाभ हुआ, किसानों की आय बढ़ी, कंपोजिट खाद बना, जैविक खाद बना, ठीक, स्व सहायता समूह की आय बढ़ी, ग्रामीण क्षेत्रों की आय बढ़ी, तो ये सारी चीजों का क्या कर देना था, लाभ के रूप में वर्णित कर देना था। बस क्या है बताते, लागू कब हुआ ये बता देते, ठीक, ये दो लाइन में एक लाइन में क्लियर हो जाता मेरे ख्याल से। और उसके बाद पूरा जितना बचता उसमें आप क्या बता देते, इसके लाभ, सिर्फ प्रॉफिट बताना था, ठीक, और इसमें कोई विशेषता, उद्देश्य और इसका निष्कर्ष कुछ नहीं बताना था, ठीक है। और आप इसमें फिर आपको नंबर मिल जाता। नेक्स्ट, नेक्स्ट है लास्ट पंद्रह नंबर का जो क्वेश्चन था, इसमें जो पहला क्वेश्चन था वो इजी था, ठीक, मगर दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड था, ठीक है ना, क्लियर। तो जो पहला क्वेश्चन बनाया है, ठीक, वो तो अच्छा है, मगर दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड था, मगर फिर भी हम दोनों को देखेंगे यहाँ पर। तो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पच्चीस से एक भी क्वेश्चन नहीं था, एक सौ पच्चीस शब्द से कोई क्वेश्चन नहीं था, केवल पार्ट टू से आया गया, आए थे क्वेश्चन एक सौ पच्चीस नंबर वाले, ठीक है ना। मतलब तीस नंबर के क्वेश्चन थे, साठ के थे, सौ के थे भाग एक से, और उसके बाद डायरेक्ट आ गया था आपका एक सौ पचहत्तर नंबर का शब्द, ठीक, जो पंद्रह नंबर के थे। एक सौ पच्चीस वर्ड के क्वेश्चन इस पार्ट से नहीं पूछे गए थे, ठीक है, क्लियर, ओके। तो चलिए देखते हैं अपन। तो एक सौ पचहत्तर नंबर में क्या क्वेश्चन था, तो एक सौ पचहत्तर नंबर में पहले ही क्वेश्चन पूछा था कि भारतीय संविधान में महिलाओं के अधिकार के लिए क्या-क्या संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना था, चूंकि एक सौ पचहत्तर शब्द का था ये, तो सबसे पहले आपको यहां पर लिखना था प्रस्तावना, ठीक, कि पहले भारत में महिलाओं की स्थिति का वर्णन करते, ठीक, मैक्सिमम ये आप तीन लाइन में कर देते, ठीक, कितने लाइन में, तीन लाइन में, कि प्राचीन समय से ही महिलाओं पर अत्याचार है, महिलाओं का शोषण, या किसी प्रकार से प्राचीन समय से महिलाओं के अधिकारों का हनन किया गया है, इन सारी बातों को क्या करते हैं आप एक तीन लाइन में मेंशन करते, प्राचीन से लेकर के वर्तमान के बीच तक आ जाते तीन लाइन में, ठीक, ओके। उसके बाद यहां पर दूसरे लाइन में लिखते कि संविधान में महिलाओं के अधिकार, ठीक, कि संविधान में महिलाओं के क्या क्या अधिकार हैं, तो उसको कितने पार्ट में बांटते, चार पार्ट में। मौलिक अधिकार के अंतर्गत क्या अधिकार दिए हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत क्या अधिकार दिए हैं, मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत क्या अधिकार दिए हैं, और अन्य अनुच्छेद के अंतर्गत क्या अधिकार दिए हैं, ठीक है ना। और इसके अंतर्गत जो भी आर्टिकल है, जैसे आर्टिकल चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, ए, सॉरी उन्नीस, इक्कीस, तेईस, चौबीस, ठीक, ओके, ठीक। तो कहां तक, 24। तो ये 24 तक जो आ जाता ये आपका क्या हो जाता, ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत, किसके अंतर्गत, मौलिक अधिकार के अंतर्गत, ठीक। उसके बाद, उसके बाद आ जाता आपका 39, 42, 46, ये आ जाता आपका किसमें, नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत, ठीक। उसके बाद आपका आ जाता है 51, तो ये आ जाता मूल कर्तव्य के अंतर्गत, ठीक। और अन्य में आ जाता 243 डी और 325। उसके बाद इतना लिखने के बाद आप क्या करते कि एक ये ऑप्शन लिखते कि ये चरित्रहीन महिलाओं को एकांतता का अधिकार, ये धारा 21 के तहत, आर्टिकल 21 के तहत, और उसके बाद बालिकाओं को स्वेच्छा से अंतर्जातीय विवाह का अधिकार, ये भी आपका क्या आ जाता, संवैधानिक अधिकार के अंतर्गत आ जाता। एंड लास्ट में आप यहाँ पर निष्कर्ष लिखते कि महिलाओं की दशा को सुधारने के प्रावधान, तो महिलाओं की दशा के लिए आप निष्कर्ष में क्या लिखते कि केवल महिलाओं के अधिकार का ही क्या होना चाहिए, केवल अधिकार बनने नहीं चाहिए, अधिकारों को सही और उचित तरीके से क्रियान्वयन भी होना चाहिए, और जो लैंगिक असमानता है, लैंगिक भेदभाव है, उनको भी दूर करने का प्रयास किया जाना चाहिए। बस दो लाइन में या मैक्सिमम तीन लाइन में आपके निष्कर्ष कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है ना, ओके। तो यहां पर आपका एक परफेक्ट क्या बन जाता, आंसर बन जाता ये, ठीक है ना, क्योंकि निष्कर्ष हमेशा पॉजिटिविटी में ही खत्म किया जाता है, मतलब आपको वहां पर अपनी सोच को डालना है। निष्कर्ष में आप अपनी खुद की सोच डालिए कि और कैसी किया जाए कि महिलाओं के अधिकारों का बढ़ोतरी हो या महिलाओं के अधिकार बढ़े, ठीक है ना, क्लियर। तो यहाँ पर दो तीन लाइन में आप क्या कर देते, पॉजिटिविटी में निष्कर्ष को लिख देते और आपका ये एक बहुत ही सुंदर क्या बन जाता, आंसर बन जाता, ठीक है, क्लियर, ओके, समझ में आ गया ना, ठीक। अब आ जाओ नेक्स्ट। तो इसी में एक पूछा था अथवा करके, मतलब दोनों में से एक बनाना था आपको, ठीक, दोनों में से एक बनाना था, मगर जो दूसरा पूछा था अथवा करके वो तेंदुपत्ता संरक्षण नियम को लेकर के पूछा था, मतलब योजना को लेकर के पूछा था। तो यहाँ पर क्या करते हैं आप कि क्या है ये, तो किसके लिए था, तो तेंदुपत्ता परिवार के मुखिया के लिए था, उसकी मृत्यु होने पर। कब लागू हुआ, तो 20 अगस्त में हुआ, ठीक। फिर उसके बाद इसका अन्य नाम क्या है, तो महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता नाम रखा गया। कौन पात्र होगा, ठीक है ना, तो उनसठ कितने साल तक, उनसठ साल तक व्यक्ति प्राप्त होंगे। इसमें क्या क्या प्रावधान है, तो मरने पर, दुर्घटना होने पर, ठीक, ओके, क्या क्या मिलेगा, तो एक लाख, ए, दो लाख, दो लाख, फिर उसके बाद अगर उनसठ वर्ष से कम रहे, ठीक है ना, तो वहां पर तीस हजार, फिर पचहत्तर हजार, ये सारी बातों को क्या कर देना था आपको, डाल देना था। फिर इससे लाभ लिखना था कि इससे तेंदुपत्ता संग्रहकों को क्या लाभ है, और उसके बाद लास्ट में निष्कर्ष, ठीक, कि ये क्या था।
ठीक है, ओके, बस इतना क्या कर देना था आपको, इसमें वर्णित कर देना था। आराम से आपके क्या बन जाते, आंसर बन जाते ये, ठीक है, क्लियर। तो आज का जो आपका सेशन था ये था CGPSC मेंस सेवेंथ पेपर का Part-1, ठीक। शायद आपको ये उम्मीद है मुझे कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और जो स्टूडेंट मेंस नहीं दिए हैं वो जरूर ये जान गए होंगे कि हमें सेवन्थ पेपर में कैसे आंसर या सेवन्थ पेपर के अलावा अन्य भी पेपर होते हैं मेंस के, तो उसमें आंसर राइटिंग कैसी करनी चाहिए, ठीक है ना। और जिन स्टूडेंट ने पेपर दिया है तो वो भी ये समझ गए होंगे कि उनके आंसर राइटिंग परफेक्ट है या परफेक्ट नहीं, ठीक। और अगर नहीं है, ठीक है, तो उसको कैसे और सुधारा जाए, ठीक है, क्लियर। और अगर परफेक्ट है तो बहुत बेस्ट है, क्लियर, ओके। तो आज आपको ये सारी चीज़ें जानने को मिली। नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू से जितने क्वेश्चन आए थे उसको लेकर के मैं फिर से आपके सामने आऊँगा और उसको हम लोग फिर से क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे। और फिर उसके बाद पार्ट थ्री से क्या है, एक एक पेपर को बांट बांट करके इसलिए मैं ला रहा हूँ ताकि ये चीज़ें हमें अच्छे से समझ में आ जाए कि हर पोर्शन से क्वेश्चन अलग है और उसके आंसर राइटिंग भी अलग है, ठीक है। इसी कारण सेवेंथ पेपर को तीन पार्ट में मैं आपको बताऊंगा एनालाइज करके, क्लियर, ठीक है, ओके। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन मिलते हैं सेकेंड पार्ट के साथ, ठीक। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक। थैंक यू सो मच, नमस्कार।